जैसा कि आपने कहा देश में जिसे जो मर्जी होता है वो बोल जाता है या फिर सभी को बात करने की यहाँ पर पूरी आज़ादी है, बट हाल ही में हमने देखा था जैसे नसीरुद्दीन शाह ने बात की और उस पर आपने जवाब दिया। नसीरुद्दीन शाह का जवाब आया है और उन्होंने कहा है, जब उनसे ये पूछा गया कि क्या anupam kher ने जो कहा है उससे आप दोनों के ख्यालात मिलते हैं, तो पहले उन्होंने मना कर दिया कि नहीं, हम दोनों के ख्या-, ख्यालात बिल्कुल अलग हैं। और दूसरा पूछा गया कि वो आपके बड़े करीबी दोस्त हैं, क्या आप उनसे संवाद साधेंगे, बातचीत करेंगे, तो उन्होंने सीधा कह दिया कि ही डजेंट टॉक रीजनेबली। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
वो मेरे सीनियर हैं, उनको पूरा हक है। That's his interpretation, I love him for him. मुझे तो एक ही विजुअल याद है इस शहर में कि हम दोनों, वो मेरे से पहले आए थे और एस्टेब्लिश्ड हो गए थे, पर जब मैंने पहली बार गाड़ी ख़रीदी, अ, मेरे को पहली एक ही गाड़ी का नंबर याद है जो पहली गाड़ी थी, क्योंकि उससे पहले ना मेरे पास साइकिल थी, ना मोटरसाइकिल थी, ना कुछ था। M A P five zero six eight Mehboob studio के पास मेरी गाड़ी क्रॉस हुई और उनकी गाड़ी क्रॉस हुई और उन्होंने मुझे देख के कहा ये कि तूने भी गाड़ी खरीद ली। I think I for me that moment is much more important. बाकी तो जैसे जैसे ज़िंदगी गुजरती जाती है एक दूसरे को, उनको भी हक है कि नहीं है मेरे, मेरे विचारों से सहमत होना, but I think I love him and I think he is a very respectable actor and my senior. I don't want to make, if I have to say anything to him, I pick up the phone और go to his house and say कि आओ झगड़ा कर लेते हैं यार, गले लग जाते हैं। बट इसकी बात, पॉलिटिक मैं थ्रू प्रेस इसको नहीं बात करना चाहूँगा।
Uh, Anupam ji, uh, this is Akshat Tyagi from Amar Ujala. Uh, Pahlaj Nihalani ji ने कहा था कि आपको इस फिल्म को, uh, रिलीज करने से पहले परमिशन लेनी चाहिए, uh, Manmohan Singh जी से और राहुल गांधी जी से, तो उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया रही? और, uh, आप खुद भी सी बी एफ सी के चेयरपर्सन थे, तो क्या लगता है आपको कि दर्शकों का इस पे इंटरप्रिटेशन क्या रहेगा और क्या
आपको क्या लगा इस ट्रेलर देख के, बताओ, सच्ची बताना, तुमको अपनी मम्मी की कसम है, सच्ची बताओ क्या लगा ट्रेलर देख?
नहीं, मैं बाद में बताऊंगा, मैं लिख के बताऊंगा, बाद में आपको पता चल जाएगा।
हाँ, तो मैं भी लिख के जवाब दे दूंगा। हम्म। कैसा लगा? अरे क्या कर रहे हो? अच्छा अच्छा, किसी ने आज पहले उनका सवाल ले लें जिन्होंने ट्रेलर देखा है। नहीं क्यों, पर क्यों, पर ट्रेलर में आप लेट क्यों हो गई पहले ये बताइए। नहीं लेट क्यों हुई आप ट्रेलर में? नहीं पहले बताओ। नहीं मैं क्यों आपके सवाल है, नहीं आप ट्रेलर में लेट आई हैं, सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन। नहीं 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 बिल्कुल भी नहीं, आपने हमारा ट्रेलर नहीं देखा, हमने हम, हमने डेढ़ साल से मेहनत की है, आप पंद्रह मिनट लेट आई हैं हमारे और फिर कह रही हैं सवाल भी आपके जवाब दूं, ऐसा कैसे हो?
Okay,
ऐसे नहीं होता ना, मेरे चेहरे पे थोड़ा लिखा है कि मैं
I, okay. <laughs> I have a question.
Anupam ji, Anupam ji here,
I, hello?
Yes, हाँ जी दसो जी,
Me?
क्या हाल चाल है? मेरे बहुत बहुत मुबारक, I like it very much.
हाँ जी, Fantastic, very good,
अच्छा, किसी फिल्म के अंदर जब कोई किरदार निभाता है, कैरेक्टर के अंदर आने से पहले और उसके अंदर बाहर निकलने के लिए एक, एक पूरी एक प्रक्रिया होती है, उस प्रक्रिया के बारे में जरा आप बताना चाहेंगे?
Thank you ji Pannu साहब, thank you so much for asking this question. I think, uh, what came across between, this is a love story according to me between Sanjay Baru and Manmohan Singh. This is the film. Once you see the film, this is what will come across. Our relationship, that means Sanjay Baru's and, uh, Manmohan Singh ji's relationship is the film. Rest of is it that अब टाइटैनिक के अगेंस्ट वो लव स्टोरी बनी थी या, uh, पर्ल हार्बर के अगेंस्ट लव स्टोरी बनी थी। This is a, उस पृष्ठभूमि में 2004 से लेकर 2014 के बीच में संजय बारू जो उनके मीडिया एडवाइजर थे, उनकी और प्राइम मिनिस्टर की कहानी है ये basically. And I think what we did was, we, as I said, we lived in a secluded place, uh, बहुत दूर लंदन, इंग्लैंड में। We bonded. I think मैं अक्षय के साथ बहुत दो, दो फिल्में की हैं, बट जो प्यार इस पूरी फिल्म में इनके प्रति मेरे मन में जागा है, uh, वो अगर कोई और फिल्म करते तो शायद नहीं जागता। The mutual understanding, the mutual love, the relationship that we three will share for the rest of our lives, whatever the fate of our careers or our life will be, I think that will, the, the, cre-, the credit for that goes to this film. It was a difficult film. And, uh, जैसे जैसे फिल्म की नज़दीक आती जाएगी पूरा प्रोसेस बताऊंगा। मैंने तो रिकॉर्ड भी किया सारा, कैसे तैयारी की है, फर्स्ट स्टेप क्या थी, पहले आवाज़ में कैसे बात होती थी, लेकिन फिर मुझे ऐसा लगा जैसे देश में जो प्लेयर की बात हो रही है वो हमको यहाँ करनी चाहिए या नहीं। I don't think it is very important to answer these questions which are politically being asked. I think what we should talk about is the brilliance and the hard work that we have gone into while making this film. Thank you very much.
This is so good.
Next question.
Yeah, hello. Hello. This is Bharti.
Bharti ji आ गई हैं, हाँ जी।
Yeah, yeah. Here I am. Akshay,
I think, uh, Doctor Manmohan Singh is basically a shy person. He is not a he is not a trained politician. He was an economist brought as the reserve, uh, for the finance secretary and then the finance minister, and then he became the prime minister. And that's how he was the accidental prime minister. And I was very happy with his sense of humor recently. In one of the, at his book release, he said that he was not only an accidental prime minister, he was also an accidental finance minister. So, uh, I'm a very, um, I like to uh, perform physically, means gesture इस्तेमाल करते हूँ। मैं किरण से बात कर रहा था, तो किरण दिल- चंडीगढ़ में थी, तो मैंने कहा मैं जा रहा हूँ शूटिंग के लिए, तो मुझे तो कहती है, she said something very interesting, don't act out like Manmohan Singh, be Manmohan Singh, uh, Doctor Manmohan Singh. I think that was the be was very important. But वो बोलना आसान है, उसमें कोऑर्डिनेशन है एक्टर की। Uh, if you notice him, uh, his, uh, his hands are in a certain manner. Like somebody, the first question that he had, it's very easy to become the character as a caricature. So I was always constantly running on, walking on a razor's edge. And we had a very, uh, dynamic, uh, director who was, who, he's a very good criticizer. इनको क्या अच्छा लगता है वो इनको नजर आए ना आए, मगर क्या अच्छा नहीं लगता वो सबको नजर आता है। तो he was very, very difficult to please. And, uh, for a young man like him to sort of have this kind of a quality is phenomenal. But मैंने ठान लिया था कि इस रोल को तो मैं टूट पड़ने वाला हूँ। And, uh, as I said, मैंने कभी मेडिटेशन की नहीं। I was in a silent zone, not मतलब not that way silent zone, but I went inside, uh, and that's why it was, uh, it was difficult.
साथ ही एक क्वेश्चन और था आप दोनों से। पहला कि आपने जब ये पूरी फिल्म की है,
और ये दोनों दो लैंग्वेजेस में बनी है फिल्म, इंग्लिश में भी बनी है और हिंदी में भी।
अच्छा जी ji,
तो after we used to do the Hindi version, uh, one shot, and then we'll have to do the English version. और, uh, somehow the, the equation sometime used to change. फिर, uh, अंग्रेजी में पहला शॉट देते थे, फिर हिंदी में शॉट देते थे। तो it's a, it's a, uh, it's a very, it was a very interesting process what we, uh, we followed, and every character is.
और दो लैंग्वेज और डब हुई है, तमिल और तेलुगु, क्योंकि वहाँ पॉलिटिक्स की पिक्चर बहुत चलती है।
और दो लैंग्वेजेस में और डब हुई है, तेलुगु एंड तमिल में। ये इनका पॉइंट ऑफ व्यू है, <laughs> इन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर कर लिया है।
जो सब्जेक्ट आपने चुना है वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, मतलब not Mister Manmohan Singh but his journey and
Yeah, yeah, of course it is. But those were the controversial era. Let's not run away from it.
yes yes.
This is this film, according to me, whatever the fate of the film will be, whether it does well or not does well, it will do very well. Sir, it will do very well.
नहीं, वेल Well करते भी।
Well कर चुकी है। But this film is a game changer in Indian political, uh, cinema film making. This will be a, we have been able to take the names of the people. We have gone first time into the PMO. You have seen movies for White House, inside, etc. This is the first time you don't have fake fakenessness.
Aliases.
You don't have. You have real people, real offices, real etiquettes, real kind of a thing.
Yeah.
There is everything. The art department has done a great job. The costume department has done a great job. So let's be proud of this film, all of us.
Definitely.
Hi,
All right.
My question, my question was कि uh, post the release uh, कहीं ना कहीं काफ़ी सारे विरोध या फिर controversies arise हो सकती हैं।
Sorry. Hmm.
उन चीज़ों के लिए आप कैसे prepare कर रहे हैं? हो सकता है you know Congress विरोध करे इस चीज़ को लेकर के, कैसे आपने prep किया है?
हाँ, हमारे दो ऑफिसर यहाँ बैठे हुए हैं, <laughs> हम पहले से लेकर आए हैं। नहीं, I don't think we will worry about that. Thank you sir, आप आए, ऑफिसर्स बैठे हैं। नहीं, I don't, you see, let's not anticipate it. That's why I said that people who are sitting here have made a film. And we also know that what you're asking is very genuine question. But uh, बहुत कुछ हो रहा है देश में, ये भी हो जाएगा। पिक्चर अच्छी है, और दिल से।
See, someone had to start, na?
hi,
हाँ।
We have, we never had good political films. Maybe it's 2018 we started. Maybe next 5 years, 2 years, someone would have started. So we are the first one. That's it.
hi, uh, hi,
Ma'am, if you could just use the mic. And this will be the last question?
hi, hi, hi,
More?
नहीं नहीं, क्या बात कर रहे हो,
Okay.
Rahul here from the Filmi Charcha.
ऐसे थोड़ा होता है last question.
Hi,
मजे Can I have some water please?
Who's
hi, मेरा सवाल।
हम्म। मैं कल उनको दिखाने गया था, because खोल के दो ना बेटा। My mother is an internet sensation automatically, but so उनका डिस्कशन चल रहा होगा, मेरे भाई ने दिखाया होगा उनको पोस्टर, तो मैंने उनको दिखाया तो कहती कहती है, फिर तो कश्मीरी में उन्होंने कहा what ever she said, पंडित जी क्या बोला था कश्मीरी में, मारा था बलाय लगे something, so which is oh my God, no she did not, and I think that was the best compliment I could have got, that my mother did not know that it was me or, uh, or Doctor Manmohan Singh. But that is, I think a lot of people have come together to bring that kind of a change. I think the, our, our makeup department has done a brilliant job with everybody, with everybody, uh, whether it was playing, uh, uh, Atal ji, whether it was, uh, Advani ji, whether it was, um, Sonia Gandhi, uh, Rahul, Priyanka, everybody, they've done a great job. My mother's reaction was कि <laughs> कि क्या, क्या नहीं नहीं तू नहीं है, तू ही है। फिर वो आपने देखा वीडियो, तो I thought that was a very good, uh, uh, fact that it's a realistically, uh, made film where there is no, uh, different. मूछें मूछें इन्होंने मुझे कटवा ली थी, uh, मेरी उसमें, uh, But it was wonderful. While getting ready, I was also getting into the yeah, because I had a continuity of that American film.
Yeah, you didn't want to cut that.
Yes, इधर से किसी ने सवाल पूछा था।
इधर हाय राहुल here the फिल्मी चर्चा। आज मेरा सवाल अक्षय सर से सबसे पहले तो ट्रेलर बहुत।
प्राइम मिनिस्टर का रोल निभाया है, तो आपको क्या लगता है जो प्राइम मिनिस्टर्स रहते हैं उनको किस विषय में फोकस करना चाहिए? Jobs, development, education, women safety या गाय, मॉब लिंचिंग, मंदिर मस्जिद, किसमें उन्हें?
आप मुझसे पूछिए नौ रस में कौन सी भंगिमाएँ मुझे दिखानी चाहिए, मैं आपको बता सकता हूँ। मुझे क्या पता भैया, हास्य हास्य भी नहीं,
लेकिन according to the citizen of India आपको किसमें प्राइम मिनिस्टर को ज्यादा फोकस करना चाहिए?
Yeah, this is not, we have.
I Relax relax बेटा, तेरी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस है, मेरी पचासवीं है, हाँ?
But, but.
ठीक है, डर मत, डर मत, पूछने दो ना, अपना अपना तरीका। वो अपना एंगल ढूंढ रहे हैं कि उनको कोई डिफरेंट खबर क्यों नहीं मिल रही है, क्योंकि वो सोच रहे हैं कि मैं कुछ नया लेकर आऊँ कि फिर बोले anupam kher ने दिया करारा जवाब।
Sir, YouTube caption.
मेरे पास बेटा कोई करारा जवाब नहीं है। जो जो अपनी अपनी कुर्सी पर हैं उनको पता है वो क्या कर रहे हैं, उनको करने दीजिए। मैं, मेरे में एक बड़ा अच्छा शेर है कि रिंदे खराब हाल को जाहिद ना छेड़ कू, तुझको पराई क्या पड़ी अपनी न भेड़ तू। आदमी सीखता है ना धीरे धीरे, जब आदमी बहुत बोलता है फिर दिखता बोलता है कि चुप रहो यार, जो चल रहा है चलने दो, अपना काम करो, एक्टिंग करो बाहर जाके विदेश में। <laughs> मजा आएगा। It's a very very important film. मैं विजय के बारे में बोलना चाह रहा था, ये ट्रेलर चल रहा था और ये मैसेज कर रहा था कुछ, I got very irritated. I said message किसको कर रहे हो इस समय, ट्रेलर चल रहा है। कहते नहीं वो वॉल्यूम थोड़ा ऊँचा करवा रहा हूँ, मैसेज भेज रहा हूँ पीछे। मैंने कहा अब हमारे हाथ से फिल्म निकल चुकी है, इसका भविष्य जो है, but it's very important, very interesting that political films are being made, biopics are being made, actors are getting lot of chances. वरना, अ, जैसा इन्होंने कहा कि ये अब एक्टर का ज़माना है, स्टार्स तो हैं ही हैं, भगवान उनको और लंबी उम्र दे और लंबा काम दे, मगर this is, if you have to survive you have to act, you have to deliver, that's much is important. आज की सभा यहीं समाप्त करें।
Sir, sir, one question.
हाँ जी, दूर दूर तक नहीं, मेरा अगला तीन साल तक तो कॉन्ट्रैक्ट मेरा वो न्यू एम्स्टर्डम के साथ है, तो इसलिए बिल्कुल फिक्र मत करिए आप।
Sir, sir, sir.
Sir.